Hello everyone, welcome back to my channel triple seven soul tarot में आपका बहुत बहुत स्वागत है। कैसे हैं आप सब? आई होप कि आप सभी अच्छे हैं, खुश हैं, अपनी लाइफ में भी आगे बढ़ रहे हैं। तो अभी मैं जो रीडिंग करने वाली हूँ उसका टॉपिक है नेक्स्ट थ्री डेज़ आपकी लाइफ के कैसे रहेंगे, आने वाले तीन दिनों में क्या बदलाव, क्या चेंजेस, good news, blessings आप अट्रैक्ट कर रहे हैं। इन आने वाले तीन दिनों में आपकी लव लाइफ, आपका वर्क, आपकी हेल्थ कैसी रहेगी, तो जो भी रीडिंग में आएगा मैं आपको बताऊंगी। तो बिना देर करे रीडिंग को स्टार्ट करते हैं और देखते हैं क्या आता है। तो हमेशा की तरह मैं आपको बता दूं कि ये general reading है, हो सकता है सभी के साथ रेजोनेट करे, हो सकता है ना करे। So please keep an open mind. And ये रीडिंग टाइमलेस भी है, तो आप जब भी यहाँ तक पहुँचे आप देख सकते हैं। तो अब स्टार्ट करते हैं और देखते हैं क्या आता है। Okay, we have Hanged Man, Pisces. Okay, Page of Pentacles and the Hierophant. Six of Cups and Seven of Cups. Page of Swords. We have King of Swords, Justice, Devil, and Seven of Pentacles. Two sevens here. Okay. Ace of Swords है bottom of the deck से। Okay. तो मैं थोड़े से साइन जो यहाँ दिख रहे हैं ना स्ट्रांगली वो मैं आपको बताती हूँ। यहाँ पर है Capricorn, Taurus, Gemini, Libra, Aquarius, Cancer, Scorpio, Pisces. यहाँ पर मुझको फायर साइन नहीं दिख रहा है, बाकी सारे साइन यहाँ प्रेजेंट हैं। लेकिन फायर साइन भी हो सकता है क्योंकि ये general reading है, तो आपको फोकस करना है रीडिंग पर, ना कि साइंस पर। लेकिन साइन मैंने फिर भी इसलिए बता दी क्योंकि कुछ लोग पूछते हैं, इसलिए मैंने बता दिया है, ठीक है। ओके, तो आने वाले तीन दिन कैसे रहेंगे? देखो आप, अगर मैं आपके सबसे पहले करियर की बात करूं तो करियर में, आपके वर्क में आप थोड़ा सा कंफ्यूज्ड हैं। अब कंफ्यूजन आपको पता नहीं किस किस चीज़ को लेकर हो रही है, और उस कंफ्यूजन की वजह से डिले भी हो रहा है। सबसे पहली बात तो मैं बता दूं, आ, मुझे आप कंफ्यूज्ड इसमें नहीं दिख रहे हो कि आपको करना क्या है आगे, इस चीज़ में नहीं कंफ्यूज्ड हो आप। आपको पता है कि आपको क्या करना है, किस लाइन में आपको आगे बढ़ना है, क्या डायरेक्शन फॉलो करनी है, ये चीज़ें आपको पता है। कौन सा कौन सा कोर्स आपको करना है, किस तरह की जॉब आपको करनी है, कहाँ आपको जाना है, ये सब आपको क्लियर है।
कंफ्यूज कंफ्यूज मैं आपको देख रही हूँ कि ये जो आ, जो भी ऑब्जेक्टिव, जो भी गोल, पर्टिकुलर गोल जो आपने डिसाइड किया है अपने लिए, आप कंफ्यूज हो कि उसको करना कैसे है, उसमें आगे कैसे बढ़ना है, क्या स्ट्रेटजी बनानी है, क्या फॉलो करना है, इन चीज़ों में आप कंफ्यूज्ड हैं। अदरवाइज़ आपको फीलिंग तो आती है कि जो भी आपने चूज़ किया है खुद के लिए वो बेस्ट है, ठीक है, उससे अच्छा और कुछ नहीं हो सकता। लेकिन अब इस चीज़ को आप करोगे कैसे, स्टेप बाय स्टेप चलोगे कैसे, इन चीज़ों में मुझे आप थोड़े से कंफ्यूज दिख रहे हो। तो हो सकता है कि ये तीन दिन आप शायद ले लो सोचने में, समझने में, अपना प्रॉपर स्ट्रेटजी बनाने में, एंड then आपका ये डिले ख़त्म हो जाएगा, देन आप अच्छे से काम करोगे। चीज़ें वर्क करेंगे आपकी लाइफ में, ऐसा नहीं है कि आप स्टक हो जाओगे, चीज़ें वर्क करेंगी, लेकिन आपको ये कन्फ्यूज़न तो दूर करनी पड़ेगी ना। One by one, step by step अपना काम करो एंड then definitely आप इस कन्फ्यूज़न से दूर हो जाओगे और आपको क्लियर विज़न होगा कि यस आपको ऐसे करना है और ये चीज़ें करनी है टाइम पर। ओके, तो ये कुछ करियर में है आपके। अगर मैं आपकी लव लाइफ की बात करूँ तो देखो लव लाइफ में चीज़ें थोड़ी सी अभी ठीक नहीं हैं। ये जो आपके पर्सन है ना, ये आपको सोशल मीडिया पर स्टॉक करते हैं। इसका मन भी करता है कि आपको ये मैसेज करें, बात करें आपसे। एक और मैसेज है करियर के लिए, हो सकता है कि आने वाले तीन दिन में आपको कोई कॉन्ट्रैक्ट या फिर डॉक्यूमेंट वगैरह पर साइन करना पड़े अपने प्रोसेस को आगे करने के लिए, ठीक है। हो सकता है साइन वगैरह डॉक्यूमेंट्स या कहीं एडमिशन आप लें अपने नॉलेज को एनहांस करने के लिए, तो ये चीज़ें भी करियर में आ रही है, ठीक है। अगर मैं लव लाइफ की बात करूँ तो डेफिनेटली इस पर्सन का मन करता है आप आपको कांटेक्ट कर लें, आपसे बात करें, ठीक है। आपको सोशल मीडिया पर भी स्टॉक करते हैं ये पर्सन और चेक करते हैं कि आप आप क्या कर रहे हो, किस टाइम ऑनलाइन हो, किस टाइम नहीं हो। कहीं ना कहीं डेवल एनर्जी अभी भी आपके रिलेशनशिप में है, ठीक है। अब ये आपके पर्सन की तरफ से है क्योंकि शायद ये जो पर्सन है, हो सकता है कि आपका पास्ट लाइफ कनेक्शन भी इस पर्सन के साथ रहा हो और इसको बहुत अजीब अजीब सी फीलिंग्स आती हैं। कभी लगता है कि यस कांटेक्ट कर लेना चाहिए, कभी लगता है कि नहीं थोड़ा वेट करना चाहिए, क्योंकि यहाँ पर डिले का भी कार्ड है। सेवन ऑफ पेंटिकल्स, थोड़े से ट्रस्ट इश्यूज़ भी हैं यहाँ पर आप दोनों को ना एक दूसरे को लेकर। आपको लगता है कि अभी शायद ये पर्सन इतना मेच्योर नहीं हुआ है कि इसको कमिटमेंट दे दी जाए, ऐसा ही आपके पर्सन भी सोचते हैं और कहीं ना कहीं थिंकिंग आपकी भी ऐसी ही है। लेकिन डोंट वरी, यहाँ पर ना डेविल के साथ गॉड भी प्रेजेंट है, ठीक है। जस्टिस, ये जस्टिस आपको मिलेगा, इस पर्सन को क्लैरिटी मिलेगी, इस पर्सन को डेफिनेटली रियलाइज़ होगा कि यस आप दोनों एक दूसरे के लिए बने हैं, क्योंकि यहाँ से सिक्स ऑफ कप्स का भी कार्ड है, यहाँ से हेरोफेंट का भी कार्ड है, गॉड यहाँ खुद प्रेजेंट है विद जस्टिस कार्ड, तो डेफिनेटली यहाँ पर ये स्पिरिचुअल कार्ड्स भी आए हैं, तो डेफिनेटली मैं कह सकती हूँ कि कनेक्शन आपका बहुत स्ट्रॉन्ग है और डिवाइन ने ही आप दोनों को मिलाया है। लेकिन अभी भी थोड़ा सा, क्योंकि विद सेवन ऑफ पेंटिकल्स थोड़ा सा वेट करना पड़ सकता है, क्योंकि ये पर्सन अभी रेडी नहीं है। इसको थोड़ा सा और अपने आप को हील करना पड़ेगा और ज़्यादा अपने आप को स्ट्रॉन्ग बनाना पड़ेगा, ठीक है? ऐसा है। अदरवाइज़ ये पर्सन आपको स्टॉक करते हैं, आप इसके दिल में हो, दिमाग में हो, तभी ये ऐसा कर रहे हैं। अगर ऐसा नहीं होता तो ये आपको स्टॉक नहीं करते। तो आने वाले 3 दिनों में भी आपको स्टॉक करते रहेंगे और सोचते रहेंगे कि आपको मैसेज कर दें या ना करें। कुछ ऐसी थिंकिंग रहेगी आपके पर्सन की। और अगर आप बिल्कुल सिंगल हैं, कोई आपके लाइफ में नहीं है, तो ऐसा भी हो सकता है कि कोई पर्सन आपकी लाइफ में एंट्री करे और वो पर्सन कार्मिक हो सकता है। तो बी अलर्ट, ठीक है? उसको अच्छे से जान कर पहचान कर ही उसके साथ रिश्ता आगे बढ़ाना, वरना आप ख़त्म कर देना, ठीक है? बहुत सोच समझ कर आप डिसीज़न लेना। एक ये नहीं होना चाहिए चाहिए कि आज आप किसी से मिले और आपने तुरंत ही रिलेशनशिप में आ गए। थोड़ा उसको जानो पहचानो, देन एक स्टेप लो, ठीक है? ये चीज़ें हैं यहाँ पर। बाकी तो देखो जस्टिस आपको मिलेगा, ऐसा नहीं है कि डिवाइन आपके साथ नहीं है, डिवाइन आपको प्रोटेक्ट नहीं कर रहे हैं। डिवाइन आपको प्रोटेक्ट भी कर रहे हैं, आपको गाइड भी कर रहे हैं। करियर में आप खुद कंफ्यूज हो रहे हो क्योंकि आपको समझ नहीं आ रहा है कि कैसे स्ट्रेटजी बनानी है, कैसे क्या प्लान करना है। ये चीज़ें अगर आप सोचोगे ध्यान से, थोड़ा सा मेडिटेशन कर लो, हो सकता है उससे थोड़ी सी हेल्प हो जाए, ठीक है? एंड देन अपना एक प्लान बनाओ कैसे वर्क करना है आगे, ओके? तो ये है बस। हेल्थ के लिए मैं कुछ कार्ड्स निकाल लेती हूँ, आने वाले 3 दिनों में हेल्थ कैसी रहेगी आपकी। Wait a second. Five of cups, five of wheels, wait a sec. Okay, एक और कार्ड लेना होगा। एंड टावर, लेकिन टावर ना रिवर्स में हो गया है। ओके ठीक है गाइज, हेल्थ इश्यूज मुझे दिख रहे हैं, आ, लेकिन ये ज़्यादा नहीं दिख रहे हैं। हो सकता है आपको थोड़ा हेडेक हो या फीवर हो जाए, ठीक है, ठंड की वजह से। और ये भी हो सकता है कि कफ कोल्ड, क्योंकि ठंड है, विंटर है, ठीक है। क्योंकि टावर रिवर्स में आ गया तो बहुत मेजर इश्यूज तो नहीं है, माइनर ही होंगे। आप इसको आ, अगर अपना ध्यान रखोगे तो आप ठीक हो जाओगे, ठीक है। हेल्थ इश्यूज ज़्यादा नहीं दिख रहे हैं आने वाले 3 दिनों में। एंजल आंसर्स देख लेते हैं एक बार आपके लिए, एंजल क्या बताएंगे आने वाले 3 दिनों के लिए।
हेल्पफुल पीपल, ओके, हो सकता है कि आपकी लाइफ में कुछ हेल्पफुल पीपल आए जो आपको डेफिनेटली हेल्प देंगे और आपको मे बी अपने लाइफ में कोई डायरेक्शन दें आपको, ठीक है। हेल्पफुल पीपल आपको देखो कंसीडर करने की ज़रूरत है, यहाँ डिवाइन खुद कह रहे हैं कंसीडर करो, सोचो क्या कर सकते हो अपनी लाइफ को बेटर बनाने के लिए। एंड थोड़ा सा वेट भी कह रहे हैं एंजल, थोड़ा सा वेट भी रखना पड़ेगा आपको। आने वाले 3 दिनों में आपको बहुत ज़्यादा रिजल्ट तो नहीं, लेकिन यस कुछ हेल्पफुल पीपल डिवाइन भेजेंगे जिसके थ्रू ये फ्रेंड हो सकते हैं, फैमिली मेम्बर्स हो सकते हैं जो आपको एडवाइस कर दें, ठीक है। तो डेफिनेटली थोड़ा सा वेट और थोड़ा सा कंसीडर आपको करना। देखो वेट इसीलिए है क्योंकि काम अभी आपके डिले हो रहे हैं, आप ठीक से आपको क्लैरिटी नहीं है लाइफ में, इसीलिए ये वेट का कार्ड आया है। जब तक कंसीडर ठीक से नहीं करोगे तब तक ये वेट चल, चलेगा आपके साथ साथ, ठीक है। आई होप कि आप समझ पा रहे हैं मेरी बात को। अपने काम में अच्छे से कंसीडर करो, ये, ये अगर आप अच्छे से कर पाए तो ये वेट भी ख़त्म हो जाएगा, ये आपके हाथ में है, ठीक है। चलिए मैं आपके लिए कुछ कार्ड्स यहाँ से भी लेना चाहूँगी, यहाँ से क्या हमें पता चलेगा आने वाले 3 दिनों के लिए। परसेवरेंस, देखो यूनिवर्स तो आपके साथ है हमेशा, स्ट्रांग रहिए और अकेला फील मत कीजिएगा। And we have rejection and dissipating. आप थोड़े से डिसअपॉइंट दिख रहे हो और थोड़ा सा अकेले हो, ठीक है। और आपको इस बात का डर है कहीं रिजेक्शन ना मिल जाए <laughs> जो भी काम स्टार्ट किया है उसमें कहीं रिजेक्शन ना मिल जाए। रिजेक्शन क्यों मिलेगा अगर कंसीडर करोगे अच्छे से तो, तो रिजेक्शन नहीं मिलेगा। हाँ, आप अकेले हो ये बात समझ में आ रही है मुझे, अकेले हो, बोर हो रहे हो, लेकिन फिर भी देखो यहाँ बर्ड है आपके लिए। इट मीन्स यूनिवर्स आपके साथ किसी ना किसी रूप में है जो आपको मोटिवेशन दे रहे हैं, आपको स्ट्रेंथ दे, दे रहे हैं। ये फेज़ आपका ख़त्म होगा, आपको अबंडेंस मिलेगा, आपको हैप्पीनेस मिलेगी, बस थोड़ा सा वेट और अपने काम को अच्छे से कर लो, अभी टाइम है, ठीक है। हाँ, तो गाइस ये है आपकी रीडिंग। आई होप कि आपके साथ रेजोनेट हुई हो, आपको पसंद आई हो। अगर रीडिंग रेजोनेट हुई है तो कमेंट सेक्शन में बताना, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर देना, वीडियो को लाइक कर देना। अभी के लिए बस इतना ही गाइस, बाय, टेक केयर।